Hello everyone, welcome you all at Lokesh Sir Unlimited Studies Zone and this is Yuvraj Btach and we are reading here the chapter what about desktop and computer peripherals. Okay, तो डेस्कटॉप तो आप जानते हैं जो कंप्यूटर का जो डिस्प्ले एरिया होता है उसको हम क्या बोलते हैं? डेस्कटॉप। जब आप कंप्यूटर को ऑन करते हैं तो कंप्यूटर का जो डिस्प्ले एरिया आपके सामने आता है उसको हम क्या बोलते हैं? डेस्कटॉप। ओके, तो ये तो हालांकि मैंने एक सॉफ्टवेयर ओपन कर रखा है यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट एज के नाम से, तो ये डेस्कटॉप नहीं है, बट आपको डेस्कटॉप अगर देखना है तो देखिए अपने माउस पॉइंटर को एकदम राइट कॉर्नर पे ले जाइए और ये क्लिक कर दीजिए। ये जो आपके सामने दिख रहा है ना, इसको आप क्या बोलते हैं? डेस्कटॉप। क्या बोलते हैं इसको? डेस्कटॉप। तो डेस्कटॉप को देखने के लिए ये लास्ट पे ले जाके क्लिक करना पड़ता है। ओके, यहाँ पे एकदम कोने पे छोटी जगह होती है, इसको कोने पे क्लिक करोगे तो डेस्कटॉप आपको दिखाई देगा। Anyway, come to the topic. So desktop है एंड इसके बाद है कंप्यूटर के पेरिफेरल्स। कंप्यूटर क्या है? पेरिफेरल्स। अच्छा, कंप्यूटर के पेरिफेरल क्या होते हैं भाई? एक तरीके से तुम ये समझ लो कि तुम्हारी बॉडी है, तुम्हारी बॉडी में सब अलग-अलग ऑर्गन के कुछ ना कुछ काम है। बोलो हाँ या ना? आपकी बॉडी में अकेला हार्ट कुछ नहीं कर सकता है, आपकी बॉडी में हाथ का भी काम है, आपकी बॉडी में पार्क पैर का भी काम है। यस और नो? तो आपकी बॉडी के कुछ पार्ट्स होते हैं, तो इसकी कंप्यूटर की बॉडी के जो पार्ट है, ओके, उसको आप क्या बोलेंगे? पेरिफेरल। बट ये थोड़े अलग टाइप के पार्ट हैं। आप ये नहीं समझना कि माउस पेरिफेरल है, आप ये नहीं समझना कि कीबोर्ड पेरिफेरल है, आप ये नहीं समझना कि मॉनिटर पेरिफेरल है। अभी समझ में नहीं आएगा, थोड़ा देर बाद आपको समझ में आ जाएगा। तो पहले बात करते हैं डेस्कटॉप। तो डेस्कटॉप क्या होता है? व्हाट इज डेस्कटॉप? बताओ भाई युवराज, डेस्कटॉप क्या होता है?
Desktop is a computer display area.
बिल्कुल सही बात है। Desktop is a computer display area. Computer display area. Desktop में जो छोटे छोटे बटन्स टाइप के दिखते हैं उनको हम क्या बोलते हैं? Icon. Icon. Okay, identify the icon in desktop. तो डेस्कटॉप में आइकॉन देखो भाई, ये माई कंप्यूटर का डेस्कटॉप आइकॉन है। ओके, और देखो मेरे कंप्यूटर में देख लो, कुछ कुछ आइकॉन देख लो आप लोग मेरे कंप्यूटर में। ये रिसाइकल बिन का आइकॉन है, ये नेटवर्क का आइकॉन है, ये दिस पीसी वही है माई कंप्यूटर का आइकॉन है, ये एडोब रीडर का आइकॉन है, ये माइक्रोसॉफ्ट एज का आइकॉन है। ओके, ये वीएलसी मीडिया प्लेयर का आइकॉन है। और ये जो पीले पीले कलर के देख रहे हैं ये क्या कहलाते हैं? फोल्डर। क्या कहलाते हैं ये?
Folder.
फोल्डर। छोटी छोटी फाइल्स होती हैं जिनमें आप अपने अपने काम की चीज़ें रखते हो। ये देखो, ये माई नेटवर्क प्लेसेस का आइकॉन है, ये माई डॉक्यूमेंट का आइकॉन है, ये रिसाइकल बिन यानी कचड़े के डिब्बे का आइकॉन है। ओके, विंडोज़ क्या है भाई? विंडोज़ एक ऑपरेटिंग सिस्टम है। क्या है?
Operating.
Operating system. It is an operating system of computer desktop. ये कंप्यूटर का ही ऑपरेटिंग सिस्टम है, है ना? पूरे कंप्यूटर को, कंप्यूटर जिस पे चलता है, जिस पे चलता है, ये अपने कंप्यूटर का बेस होता है। क्या होता है कंप्यूटर का बेस? समझ में आया ना? क्लियर हो गया? तो ये कंप्यूटर का बेस हुआ करता है। जैसे आप पिज्जा खाने जाते हो तो पूरा पिज्जा किस पे रखा होता है? बेस पे, है ना? पूरा पिज्जा किस पे रखा होता है? बेस पे। बिना बेस के एक पिज्जा बनेगा क्या?
नहीं.
नहीं बनेगा। ऐसे विंडोज पे ही सारे प्रोग्राम चलते हैं। सारे प्रोग्राम किस पे चलते हैं? विंडोज पे। इसलिए बोलते हैं इसको सिस्टम सॉफ्टवेयर। क्या बोलते हैं इसको?
System.
है ना? और विंडोज़ किस, कैसा बेस है? Graphical user interface GUI based है। पढ़ाया था ना मैंने?
हाँ हाँ।
जीयूआई बेस्ड सॉफ्टवेयर है। आइकॉन आइकॉन क्या आते हैं? It is small graphical representation और एप्स और फ़ाइल मतलब किसी एप्लीकेशन का या फ़ाइल का क्या है? ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन मतलब एक तरीके की उसकी पिक्चर दिखाने की पिक्चर है। क्या कहलाती है? आइकॉन। आइकॉन उसको दिखाने का क्या है? तरीका है। भाई देखेगा नहीं तो अपन पहचानेंगे कैसे, है ना? अगला, डेस्कटॉप क्या है? It is display all apps on your computer. जो डेस्कटॉप होता है उसमें हमारे कंप्यूटर में जो जो एप्स होती हैं वो क्या दिखाई देती हैं, समझ में आया ना? दिस पीसी, अरे भाई दिस पीसी क्या है? दिस पीसी कहाँ है भाई अपना दिस पीसी? देखो मैं आपको दिस पीसी दिखाता हूँ। ये देखिए दिस पीसी है। दिस पीसी का नाम ही माई कंप्यूटर होता था। ये भी क्या है? ये आइकॉन है। ये क्या है? एक आइकॉन।
आईफोन
अगर आप दिस पीसी को क्लिक करोगे ना, ये आपके पूरे कंप्यूटर की जानकारी दे देगा, पूरे कंप्यूटर की जानकारी दे देगा।
जा
ये देखिए मैंने दिस पीसी को क्लिक किया है तो मेरे कंप्यूटर की जानकारी दे दिया। क्या क्या दे रहा भाई? मेरे कंप्यूटर में एक सी ड्राइव है। क्या ड्राइव है? सी ड्राइव। देखिए ये इस कंप्यूटर की ड्राइव में क्या विंडोज़ बनी हुई है, समझ में आया ना? मतलब इस ड्राइव में क्या इंस्टॉल है? विंडोज़ इंस्टॉल है। क्या इंस्टॉल है?
window
मतलब इसमें क्या सेव है? सी ड्राइव में विंडोज़ सेम है। अगला मेरी कौन सी ड्राइव है? डी ड्राइव है। अगला बता रहा है कि आपके कंप्यूटर में एक डीवीडी ड्राइव है। ये देखिए इधर डीवीडी ड्राइव लगी हुई, क्या लगी हुई है?
DVD drive
कह रहा अगले में आपकी लगी हुई है एफ ड्राइव, फिर जी ड्राइव, फिर देखो एक और ड्राइव लगी है एच ड्राइव, और ये बिल्कुल रेड कलर में फुल होने को आ गई, मतलब I drive. क्या है ये?
I drive
मेरे कंप्यूटर में इतनी सारी मेमोरी है, इतनी सारी memory है, काफ़ी सारी मेमोरी है।
memory
तो ये आपको जो दिस पीसी होता है ना, ये आपके पूरे कंप्यूटर के बारे में जानकारी आपको देता है this PC. It allows you to view all the hard disk drives. आपको जो है ये आपके कंप्यूटर की पूरी हार्ड डिस्क, हार्ड डिस्क मतलब जहाँ पर आपकी मेमोरी है, जहाँ पर आपकी memory है उसके बारे में बताता है।
memory
समझ में आ रहा कि नहीं आ रहा?
hmm
पक्का? कीबोर्ड, कीबोर्ड क्या होता है? It is the main input device for the computer. Keyboard से अपन क्या देते हैं?
main input
इनपुट। मॉनिटर क्या होती है? It is the visual display unit of the computer, मतलब आपकी जो होती है डिस्प्ले दिखाई देती है। बोलो क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? What is the start button and task bar? तो भाई स्टार्ट बटन ये है, है कि नहीं है?
हाँ
ये क्या है? स्टार्ट बटन। और ये ब्लैक कलर की नीचे जो पट्टी दिख रही है इसको हम क्या बोलते हैं? Task bar.
task bar
Okay, start button क्या है? Start button, it is the most important part of the task bar. तो भैया स्टार्ट बटन कहाँ पे होता है? टास्क बार पे।
task bar
टास्क बार स्टार्ट बटन पे होती है कि स्टार्ट बटन टास्क बार पे होता है?
start button task bar
सही बोले। और टास्क बार क्या होती है? A bar located at the bottom, bottom of the screen.
bottom of the
Screen के सबसे नीचे जो होती है उसको हम क्या बोलते हैं?
task bar
Task bar. समझ में आया? What is the name of the any five input devices? पांच इनपुट डिवाइसेस के नाम बताओ भाई साहब। Mouse, keyboard, joystick, microphone and scanner, है ना?
mouse keyboard joystick microphone
ये सारी की सारी हमारी इनपुट डिवाइसेस है। Output device, monitor, printer, plotter, speaker and projector.
monitor printer plotter speaker projector
तो युवराज बताओ प्लॉटर का काम क्या होता है?
वो छापता है
छापता है। बड़े बड़े प्रिंट करने में प्लॉटर यूज होता है, है ना। चलिए, name any five storage device. अभी अभी आपने देखा ना स्टोरेज डिवाइस क्या क्या होती है, तो भाई साहब आप कहाँ स्टोर कर सकते हो? हार्ड disk.
hard disk
तो हार्ड डिस्क आपने देख ली ना, कंप्यूटर के अंदर क्या लगी होती है? हार्ड डिस्क।
hard disk hard disk
क्या लगी होती है? hard disk. तो हार्ड डिस्क कैसी दिखती है कंप्यूटर के अंदर जो लगी होती है? हार्ड डिस्क जो होती है कंप्यूटर के अंदर जो लगी होती है वो कुछ इस तरीके की शेप की होती है, देखो ऐसी, समझ गए ना। तो ऐसी मेरे कंप्यूटर के अंदर भी हार्ड डिस्क लगी हुई है। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? और क्या होती है स्टोरेज के लिए मैं क्या यूज़ करता हूँ? पेन ड्राइव। पेन ड्राइव में भी आप डेटा इस्तेमाल कर सकते हो। किसमें सेव कर सकते हो डेटा? सीडी में। किसमें इस्तेमाल कर सकते हो?
DVD
और किसमें? memory card. तो इन सब में आप डेटा अपना स्टोरेज कर सकते हो। इन डिवाइसेस को क्या बोलते हैं? स्टोरेज डिवाइस। क्या बोलते हैं इसको?
storage device
okay. अब आइए देखिए कंप्यूटर के अंदर दो तरीके की मेमोरी होती है। कंप्यूटर के अंदर दो तरीके की मेमोरी होती है।
दो
एक होती है रैम, एक होती है रोम। एक होती है रैम और एक होती है रोम।
रोम
रोम मेमोरी का मतलब होता है रीड ओनली मेमोरी। क्या होता है रीड ओनली?
memory
जिस मेमोरी में आप बदलाव नहीं कर सकते उसको बोलते हैं रीड ओनली मेमोरी। बोलो यस की नो। जैसे आपकी कोई बुक आई मार्केट से छप करके, तो आप उस बुक को पढ़ सकते हो ना, ये सुनो, उसमें क्या कुछ लिख सकते हो?
नहीं
उसकी छपाई जो है वही, हाँ मिट जाएगा आप लिखोगे तो, है ना, वो तो छप के आ गई ना, उसमें आप लिख के बदल तो नहीं सकते ना, ये सुनो। तो उसको क्या बोल सकते हैं? रीड ओनली मेमोरी। क्या बोलते हैं उसको?
read only memory
ऊपर से लिख दो, रबर से मिटा दो, वो बात मैं नहीं बोल रहा हूँ। बुक जब आ गई प्रिंटिंग प्रेस से छप के तो वो तो छप गई। तो ऐसे ही कंप्यूटर में ऐसी मेमोरी होती है जिसको आप बदल नहीं सकते हो, उसको क्या बोलते हैं? रोम। रोम यानी रीड ओनली मेमोरी। और दूसरी जो मेमोरी होती है रैम, जिसका नाम है रैंडम एक्सेस मेमोरी। क्या बोलते हैं?
random access
Random access memory. अब भाई आपको मैं बताता हूँ रैंडम एक्सेस मेमोरी क्या होती है। ये जो है आपके सामने, आपके सामने ये जो पूरा का पूरा डेस्कटॉप दिख रहा है, डेस्कटॉप दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है?
hmm
तो ये डेस्कटॉप चलने के लिए, प्रोग्राम चलाने के लिए कुछ मेमोरी इस्तेमाल करता है तुरंत में। समझ में आया ना क्या यूज करता है? मेमोरी। चलो ऐसे समझो, आप जाग रहे हो, आप काम कर रहे हो, आप काम कर रहे होते हो तो आपके दिमाग की थोड़ी सी जगह उस काम को करने के लिए इस्तेमाल होती कि नहीं होती है?
hmm हाँ
होती है ना भाई, बिना जगह के, दिमाग की जगह के काम तो नहीं हो पाएगा। तो ऐसा समझो कि ये आपका दिमाग है और इस दिमाग की इतनी सी जगह में आप तुरंत टाइम में काम कर रहे हो, कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो? तो इतनी सी जगह को बोलते हैं हम random access memory. Random access memory.
memory
समझ में आया? जब आपकी दिमाग की इतनी सी जगह जिस पे आप वर्क कर रहे हो उसको हम क्या बोलते हैं? Random access memory.
memory
जब आप सो जाते हो तो फिर आप कोई काम नहीं कर रहे होते हो दिमाग का, आप तो सो रहे होते हो, तो उस समय आप बिल्कुल भी जगह नहीं ले रहे होते हो, तो आपकी रैम की जगह कितनी हो जाती है? जीरो। कितनी हो जाती है? बट आप कोई भी काम कर रहे होते हो तो उस समय आप थोड़ी सी मेमोरी का इस्तेमाल करोगे यस और नो?
Yes.
थोड़ी सी मेमोरी का इस्तेमाल, क्योंकि सोचोगे तो सोचने के लिए भी थोड़ी जगह चाहिए। ऐसे कंप्यूटर कुछ भी काम करेगा तो उसको थोड़ी सी मेमोरी चाहिए काम करने के लिए।
हाँ।
उस मेमोरी को क्या बोलते हैं?
Random access memory.
random access Memory. समझ में आया? इसीलिए मेमोरी होना बहुत ज़रूरी है। इसको बोलते हैं रैम। क्या बोलते हैं?
RAM.
रैम। और जिस सिस्टम की रैम जितनी तेज होगी, जिस सिस्टम की मेमोरी जितनी ज़्यादा होगी, वो उतना तेज चलेगा। समझ गए ना? तो रैम ज़्यादा होनी चाहिए। क्या होनी चाहिए रैम?
RAM.
ज़्यादा। समझ में आया कि नहीं आया? अब रैंडम एक्सेस मेमोरी दो टाइप की होती है। रैंडम एक्सेस मेमोरी दो टाइप की होती है।
दो टाइप.
एक होती है स्टैटिक रैम और एक होती है डायनेमिक रैम। इसको याद कर लीजिए, इसको याद कर लीजिए। एक होती है स्टैटिक रैम और एक होती है Dynamic RAM.
Dynamic.
Okay, हाँ, रोम का मतलब मैंने क्या बताया था?
Random only read only memory.
Read only memory, read only memory. समझ में आया ना? अब रीड ओनली मेमोरी में तीन टाइप की रोम होती है। एक होती है पी रोम। क्या होती है?
P ROM.
पी रोम का पूरा फॉर्म क्या है? Programmable read only memory, programmable ROM. समझ में आया कि नहीं आया? पी रोम का फॉर्मूला क्या होता है? प्रोग्रामेबल रोम।
Programmable ROM.
दूसरी होती है ई पी रोम। क्या होती है? E P ROM.
E P.
E P ROM का मतलब होता है इरेजेबल प्रोग्रामेबल रोम।
Erasable programmable ROM.
समझ गए ना? मतलब रोम में ऐसी मेमोरी होती है जिसको आप मिटा सकते हो, जिसको आप मिटा सकते हो, उसको बोलते हैं इरेजेबल प्रोग्रामेबल रोम।
मिटा programmable
समझ में आया? तीसरी होती है E E P ROM. E E P ROM.
P ROM.
तो इसका नाम क्या है भाई? ई रोम का तो मतलब समझ गया था, ई पी रोम का मतलब इरेजेबल प्रोग्रामेबल रोम। एक और ही आ गया तो उसका मतलब क्या होता है? इलेक्ट्रिकल इरेजेबल
Erasable programmable ROM.
बल रोम। समझ में आया? तो ये तीन प्रकार की रोम होती है। एक बार बता दो युवराज, कितने प्रकार की रोम होती है, कौन कौन सी?
Three.
वैसे नाम बोलो शॉर्ट में।
Programmable P ROM, E P ROM, E E P ROM.
पी रोम, फिर हाँ बिल्कुल सही, समझ गए ना, इनके मतलब देख लो। चलिए भाई अब आते हैं एमसीक्यूज पे। The brain of the computer system is, बिल्कुल सही है।
C P U.
सीडी रोम इज है, सीडी रोम कैसी मेमोरी है, प्राइमरी की सेकेंडरी?
Secondary.
सेकेंडरी इसलिए क्योंकि सीडी रोम अलग से होती है। क्या होती है? अलग से। प्राइमरी रोम कौन सी होती है? हार्ड डिस्क। प्राइमरी रोम कौन सी होती है?
Hard disk.
जो कंप्यूटर के अंदर होती है। होती कि नहीं होती? कंप्यूटर के क्या है? अंदर। बट सीडी बाहर से डालोगे ना तो कौन सी है वो? सेकेंडरी।
Secondary.
पेन ड्राइव कौन सी है, प्राइमरी की हार्ड की सेकेंडरी?
Primary.
प्राइमरी कैसे होगी पेन ड्राइव? पेन ड्राइव बाहर से लाते हो कि अंदर रहती है?
बाहर से।
बाहर से। तो बाहर वाली मेमोरी को क्या बोलते हैं?
पेन ड्राइव नहीं बोलते।
अरे बाहर वाली मेमोरी को क्या नाम? सेकेंडरी मेमोरी। कौन सी मेमोरी?
Secondary secondary
सेकेंडरी। समझ में आया? क्योंकि भाई जो बाहर वाली मेमोरी होती है उनको कौन सी मेमोरी बोलते हैं?
secondary
सेकेंडरी। और जो सिस्टम के अंदर होती है उसको हम क्या बोलते हैं?
primary.
प्राइमरी। समझ में आया?
नहीं है? क्लियर हो गया? चलिए आगे। हाँ, which of the storage device can store more amount of data? सबसे ज़्यादा अमाउंट ऑफ डेटा इसमें कौन इस्तेमाल, कौन यूज, कौन करेगा सबसे ज़्यादा data? Floppy, hard disk, compact disk या मैग्नेटो ऑप्टिक डिस्क? भाई सबसे ज़्यादा डेटा इस्तेमाल करने वाली Hard disk है, तभी तो पापा ने हार्ड डिस्क लगवाई है, हाँ या ना?
Hard disk.
हार्ड डिस्क आज के टाइम में।
Floppy disk क्या होता
फ्लॉपी बहुत छोटी सी डिस्क होती है, मैंने आपको बताया था एक बार, समझ गए ना? बहुत ही कम डिस्क होती है, छोटी डिस्क होती है, करीब सत्तर एम बी या सौ एम बी का डेटा इस्तेमाल सेव करती थी। अब बंद हो गई। अब क्या हो गई?
है?
बंद हो गई।
Compact disk.
हाँ, कंपैक्ट डिस्क मतलब C D, C for compact और डिस्क का मतलब डिस्क है।
Magneto
magneto optic disc वही कंपैक्ट सीडी के फ्लॉपी के जैसे ही एक डिस्क आया करती थी जिसका नाम था कम मैग्नेटो ऑप्टिक डिस्क, वो भी बंद हो गई। चलो, कंप्यूटर कॉन्सिस्ट ऑफ, कंप्यूटर क्या क्या रखता है? CPU, memory, input and output unit, all of above.
all of above.
बिल्कुल सही बात है, ऑल ऑफ अबव। अगला क्वेश्चन है, which of the following is not input device? इसमें से इनपुट डिवाइस कौन सी नहीं है?
Input
हाँ, स्कैनर, कैमरा, प्लॉटर, माउस। कौन नहीं है इनपुट?
plotter.
Plotter, बिल्कुल सही। Which of the unit convert computer data into human readable data?
Input
कौन सी चीज है जो computer, which unit convert computer data into human readable data?
input unit.
भाई सुन लो क्वेश्चन सुन लो पहले क्या कह रहा है। कौन सी डिवाइस है जो कंप्यूटर के डेटा को ह्यूमन रीडेबल डेटा में कन्वर्ट करती है, इनटू ह्यूमन रीडेबल डेटा, जो इंसान पढ़ पाए।
मतलब समझ नहीं
कंप्यूटर का डेटा है, उसको इंसान को समझ में आए, उसको कौन सी डिवाइस होती है जो इंसान को समझ में आने वाले डेटा को बनाती है?
नहीं पता।
आउटपुट यूनिट। कौन सी यूनिट होती है?
आउटपुट
आउटपुट यूनिट। भाई आप देख पा रहे हो ये चीज, देख पा रहे हो? ये आपको जो दिख रहा है ये समझ में आ रहा कि नहीं आ रहा है? दिख रहा है ना? अब बट कंप्यूटर की भाषा देखो तुम, कंप्यूटर जो होता है वो उसको देखो कैसे दिखती कंप्यूटर की लैंग्वेज, जो कंप्यूटर दिखाई देगी आपको। भाई क्या है, कहाँ पे गया है, कैसे जाएँगे, मुझे खुद याद नहीं आ रहा है। हम्म, चलिए मुझे याद नहीं आ रहा है। कंप्यूटर जो होता है लैंग्वेज पे काम करता है। किसके काम करता है? लैंग्वेज पे। किस पे काम करता है? लैंग्वेज पे। जोर से बोलिए, लैंग्वेज पे।
लैंग्वेज।
तो वो जो लैंग्वेज होती है ना, उसको समझाने के लिए कंप्यूटर हमारा आउटपुट दिखाता है, तो हमको आउटपुट यूनिट समझाती है। समझ में आया? हाँ, paper print of document is called. Paper print out जो होता है उसको क्या बोलते हैं?
Hard copy
Hard copy. Paper print out क्या होता है?
hard copy
Hard copy. और आप जो ये पढ़ रहे हो, ये कौन सी कॉपी है?
soft copy
Very good. जो आपको केवल देख सकते हो, जो हाथ में पकड़ नहीं सकते हो, वो कौन सी कॉपी है?
soft copy
Soft copy. और जो हाथ में पकड़ के देख सकते हो, वो कौन सी है?
hard
Hard copy. तो पिक्चर को जो मूवी देखते हो, वो क्या हुई? सॉफ्ट कॉपी की hard copy?
soft copy soft copy
Soft copy. समझ में आया ना? क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? चलिए अगला, ऐसी कौन सी मेमोरी है which of the following memory always simultaneously read and write operations. ऐसी कौन सी मेमोरी है जिसको आप पढ़ भी सकते हो और लिख भी सकते हो, मतलब राइट मतलब बदल भी सकते हो उसको?
RAM
नहीं। ओ यस यस यस, रैम देख भी सकते हो, बिल्कुल सही कहा आपने, रैम। रैम को आप जो है चेंज भी कर सकते हो और रीड भी कर सकते हो, समझ गए ना? मतलब देख भी सकते हो और जो खुद से भी कुछ बदल सकते हो। अच्छा, वेब कैम क्या होती है? कैमरा ये जो लगा मेरे, देखो कैमरा, इसको वेब कैम बोलते हैं। कौन सी डिवाइस है ये?
input
बिल्कुल सही है, इनपुट डिवाइस है, पिक्चर इनपुट है ना, इनपुट लेता है ये। चलो अगला, two kinds of main memory. Main memory के दो काइंड बताओ।
main memory
हम्म,
primary secondary
बिल्कुल सही, प्राइमरी एंड सेकेंडरी। प्राइमरी मतलब जो सिस्टम के अंदर होती है और सेकेंडरी जो आप सिस्टम के बाहर से इस्तेमाल कर सकते हो, समझ गए ना? उसको क्या बोलते हैं?
primary secondary
सेकेंडरी मेमोरी, है ना? अच्छा ये बताओ सीडी डिस्क क्या है, प्राइमरी की secondary? CD, hmm,
C D primary
CD primary कैसे हुई? बाहर से नहीं आती, तो बाहर वाली क्या होगी?
हाँ बाहर सेकेंडरी सेकेंडरी।
सेकेंडरी। बाहर वाली क्या होगी? सेकेंडरी। ओके दोस्तों, तो ये थी आज की क्लास और इसमें हमने काफ़ी सारी मेमोरी के बारे में पढ़ा है। तो I believe कि ये क्लास आपके लिए फ्यूचर में भी बहुत इंपॉर्टेंट होगी। ओके, और जो एग्जामिनेशंस होते हैं डिफरेंट कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम, उनके लिए इसको बड़े भैया दीदी लोग भी पढ़ सकते हैं, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जैसे इसमें रोम के टाइप्स बताए हैं, तो रोम में पी रोम होता है, ई पी रोम होता है, ई ई पी रोम होता है, that is very important ये। ओके, तो कैसा लगा आपको वीडियो ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।